मुश्किलें ज़रूर हैं मगर ठहरा नहीं हूँ मैं। मंजिल से ज़रा कह दो अभी पहुँचा नहीं हूँ मैं। कदमों को बाँध ना पाएँगी मुसीबत की जंजीरें। रास्तों से ज़रा कह दो अभी भटका नहीं हूँ मैं। Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों आज है चौदह दिसंबर और स्टार्ट करते हैं आज के current affairs. उससे पहले दोस्तों यदि अभी तक आपने चैनल को Subscribe नहीं किया तो प्लीज़ Subscribe जरूर कर लें, साथ में बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि आपको डेली मॉर्निंग में current affairs की वीडियोस मिलती रहे। यदि वीडियो आपको पसंद आती हो, आपके लिए हेल्पफुल हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करके हमें मोटिवेट जरूर करें और इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए जो भी आपके फ्रेंड्स गवर्नमेंट एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं। वीडियो को आप आखिरी तक देखा करिए बहुत ध्यान से दोस्तों, एक एक क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है प्रत्येक गवर्नमेंट एग्जाम के लिए। चलिए फिर फटाफट स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट है, जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2018 में भारत को कौन सा स्थान मिला? तो दोस्तों जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2018 में भारत को ग्यारहवां स्थान मिला है, ठीक है, ऑप्शन बी राइट है। देखिए दोस्तों आपको बता दें, ग्लोबल वार्मिंग पर संयुक्त राष्ट्र शिखर सम्मेलन के दौरान जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2018 जारी किया गया है। दोस्तों इस इंडेक्स के अनुसार स्वीडन सूची में सबसे ऊपर है, ठीक है, सबसे टॉप पर कौन है? स्वीडन है, जबकि इसमें भारत को ग्यारहवां स्थान मिला है, तो ये आपको याद रखना है। और दोस्तों यहाँ पे अगर बात करें, यूरोपीय संघ पूरी तरह से इक्कीस में से सोलहवें स्थान पर पहुँच गया है, लेकिन जर्मनी इसकी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बाईसवीं से सत्ताईसवीं तक गिर गई है, ठीक है। और दोस्तों इसका कारण लिग्नाइट कोयले पर निर्भरता, ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन का एक बड़ा स्रोत है, ठीक है। तो ये याद रखिएगा दोस्तों। यहाँ पे स्वीडन की बात करें, स्वीडन की कैपिटल याद रखिए, स्वीडन की कैपिटल क्या है? स्टॉकहोम, और करेंसी क्या है? स्वीडिश क्रोना, ठीक है। तो जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक दो अठारह में भारत को कौन सा स्थान मिला है? इसमें ग्यारहवां स्थान मिला है, जबकि टॉप पर कौन है? सबसे ऊपर है, फर्स्ट नंबर पर स्वीडन है। तो ये आपको स्वीडन का भी याद रखना है और साथ में इंडिया का। इसके अलावा दोस्तों अभी हाल में कुछ और जो इंडेक्स हुए हैं दो हज़ार अठारह में, जितने भी इंडेक्स हैं उससे रिलेटेड कुछ आपको फैक्ट बता देता हूँ, आपके एग्जाम से जरूर पूछा जाएगा, ठीक है। देखिए विश्व हैप्पीनेस सूचकांक दो हज़ार अठारह में भारत को कौन सा स्थान मिला था? 133, याद रखिएगा। विश्व हैप्पीनेस सूचकांक में भारत को एक सौ तैंतीसवां स्थान मिला था। इसके अलावा दोस्तों विश्व भुखमरी सूचकांक दो हज़ार अठारह में भारत को 103 रैंक मिली थी, 103। और इसके अलावा सबसे इंपॉर्टेंट याद रखिएगा मानव विकास सूचकांक, ठीक है, मानव विकास सूचकांक दो हज़ार अठारह में भारत को 130, एक सौ तीसवां स्थान मिला था, ठीक है। तो ये आपको याद रखना दो तीन। साथ ही साथ दोस्तों वैश्विक बौद्धिक संपदा अधिकार में भारत को चौवालीसवां स्थान मिला था, ठीक है। तो ये आपको याद रखना कुछ फैक्ट हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, मिजोरम के मुख्यमंत्री के रूप में कौन शपथ लेंगे? तो दोस्तों मिजोरम के नए मुख्यमंत्री के रूप में शपथ लेंगे जोरमथंगा, ठीक है, ऑप्शन ए राइट है। देखो दोस्तों मिजोरम में श्री जोरमथंगा की अध्यक्षता में मिजो नेशनल फ्रंट की नई सरकार 15 दिसंबर को शपथ लेगी। देखिए जो यहाँ के गवर्नर दोस्तों मिजोरम के कुमार राजशेखरन और जोरमथंगा के नेतृत्व में मिजो नेशनल फ्रंट पार्टी के एक प्रतिनिधिमंडल के बीच इसमें जो है एजवाल राजभवन में बैठक में फैसला किया गया था। देखिए यहाँ पे दोस्तों 40 विधानसभा सीटें थी यहाँ पे, ठीक है, टोटल 40 सीटें थी, जिसमें से मिजो नेशनल फ्रंट 26 सीटों पर भारी जीत हासिल की थी, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। और ये जो जोरमथंगा है दोस्तों, ये ललथन हलवा की जगह लेंगे। इससे पहले कौन थे? ललथन हलवा थे, हवला थे यहाँ के सीएम, और अब बन जाएंगे जोरमथंगा, 15 दिसंबर को शपथ लेंगे। इससे पहले दोस्तों ये जोरमथंगा जो है दो बार उन्नीस सौ अंठानवे से 2008 तक मुख्यमंत्री रह चुके हैं, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी हाल में जो पांच राज्यों की विधानसभाओं में इलेक्शन हुए थे, ठीक है। कौन कौन से राज्य? राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, मिजोरम और तेलंगाना, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। मध्य प्रदेश के नए मुख्यमंत्री कौन बनेंगे? दोस्तों एमपी के नए मुख्यमंत्री बनेंगे कमलनाथ, ठीक है। ये छिंदवाड़ा से नौ बार सांसद रह चुके हैं, तो आपको इनका याद रखना है, जिला छिंदवाड़ा से, ठीक है। मध्य प्रदेश के नए मुख्यमंत्री बनेंगे। इससे पहले थे शिवराज सिंह चौहान। और यहाँ पे टोटल टू थर्टी, दो सौ तीस विधानसभा सीटें थी, जिसमें से कांग्रेस को 114 सीटें मिली हैं और बीजेपी को मिली थी वन ज़ीरो नाइन, एक सौ नौ सीटें। तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, चर्चित था, आप सबको ये पता ही होगा, ठीक है। और मध्य प्रदेश के मुख्य राज्यपाल कौन है? आनंदीबेन पटेल वर्तमान में मध्य प्रदेश की गवर्नर हैं, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। रेलवे ने जनवरी 2019 में प्रयागराज यूपी में आयोजित होने जा रहे कुंभ मेले के लिए 700 करोड़ रुपए की कितनी योजनाएं शुरू की हैं? तो ये की दोस्तों 41, ठीक है, ऑप्शन डी। देखिए दोस्तों रेलवे ने जनवरी में प्रयागराज यूपी में आयोजित होने जा रहे कुंभ मेले के लिए 700 करोड़ रुपए की इकतालीस परियोजनाएं शुरू की हैं, जिनमें से उनतीस पूरी हो चुकी हैं, ठीक है। तो ऑप्शन डी करेक्ट है। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक जरूर करें। इस वीडियो में टारगेट लाइक से पंद्रह हज़ार का, तो फटाफट वीडियो लाइक करके हमारा हौसला जरूर बढ़ाएं। क्वेश्चन फिफ्थ दोस्तों, किस राज्य के हाई कोर्ट ने एक मामले की सुनवाई में कहा है देश का विभाजन धार्मिक आधार पर हुआ था, इसलिए उस समय भारत को हिंदू राष्ट्र घोषित कर देना चाहिए था? राइट आंसर इसका ऑप्शन बी मेघालय, ठीक है। देखिए दोस्तों मेघालय हाई कोर्ट ने, उच्च न्यायालय ने एक मामले की सुनवाई में कहा कि देश का विभाजन धार्मिक आधार पर हुआ था, इसलिए उस समय भारत को हिंदू राष्ट्र घोषित कर देना चाहिए था, ठीक है। तो ये कहा था मेघालय हाई कोर्ट ने कहा अभी हाल में। क्वेश्चन सिक्स है दोस्तों, टीवीएस मोटर के चेयरमैन का क्या नाम है जिन्हें हाल ही में टाटा ट्रस्ट ने वाइस चेयरमैन नियुक्त किया है? तो राइट आंसर दोस्तों इसका ऑप्शन सी वेणु श्रीनिवासन, ठीक है, वेणु श्रीनिवासन। देखिए दोस्तों टाटा समूह की होल्डिंग कंपनी टाटा सन्स ने 66% हिस्सेदारी रखने वाले टाटा ट्रस्ट ने पूर्व रक्षा सचिव विजय सिंह और टीवीएस मोटर के चेयरमैन वेणु श्रीनिवासन को अपने विभिन्न न्यासों का वाइस चेयरमैन नियुक्त किया है, ठीक है। तो vice chairman Venu Srinivasan. Question seventh दोस्तों, हाल ही में किस बैंक ने घोषणा की है कि इकतीस दिसंबर तक देश भर में 40 नई शाखाएँ खोलेगा, जिससे उसकी उसकी कुल शाखाओं की संख्या बढ़कर 978 978 हो जाएगी। तो इसका राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन डी बंधन बैंक। ठीक है, देखिए दोस्तों बंधन बैंक ने घोषणा की है कि इकतीस दिसंबर तक देश भर में 40 नई शाखाएँ खोलेगा, जिसके बाद उसकी कुल शाखाओं की संख्या कितनी हो जाएगी? नाइन सेवेंटी एट, नौ सौ अठहत्तर, चालीस नई ब्रांचेज ओपन करने के बाद। क्वेश्चन नंबर एट है दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया की 102 वर्षीय महिला का क्या नाम है जो स्काई डाइविंग करने वाली दुनिया की सबसे उम्रदराज महिला बनी है? तो ये राइट आंसर दोस्तों इसका ऑप्शन ए अरीन ओशो। ठीक है, अरीन ओशे। देखिए दोस्तों ऑस्ट्रेलियाई पैराशूट फेडरेशन द्वारा संचालित एस ए स्काई डाइविंग के मुताबिक 102 वर्षीय अरीन ओसे स्काई डाइविंग करने वाली दुनिया की सबसे उम्रदराज महिला बन गई हैं। ठीक है, ऑस्ट्रेलिया की 102 वर्षीय महिला अरीन ओसे। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ दोस्तों, विदेश राज्य मंत्री वी के सिंह द्वारा लोकसभा में दिए गए बयान के अनुसार विश्व के किस भाग में वर्ष 2014 से 18 के दौरान कुल 28,523 भारतीय नागरिकों की मौत हुई है? राइट आंसर इसका ऑप्शन बी खाड़ी देश। ठीक है, देखिए दोस्तों विदेश राज्य मंत्री जो हैं वी के सिंह ने लोकसभा में बताया खाड़ी देशों में 2014 से 18 के दौरान कुल 28,523 भारतीय नागरिकों की मौत हुई है और उन्होंने बताया कि सऊदी अरब में सर्वाधिक 12,828 मौतें हुई हैं इसमें। ठीक है, चलिए क्वेश्चन टेंथ है, निम्नलिखित में से किसने हाल ही में तेलंगाना के मुख्यमंत्री पद की शपथ ग्रहण की है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी के चंद्रशेखर राव। ठीक है, ऑप्शन बी। देखो दोस्तों तेलंगाना राष्ट्र समिति के प्रमुख के चंद्रशेखर राव राज्य के मुख्यमंत्री के रूप में तेरह दिसंबर को शपथ ग्रहण की। और दोस्तों बता दें कि के सी आर का यह लगातार दूसरा कार्यकाल होगा। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है, तेलंगाना के नए मुख्यमंत्री नए क्या वही फिर से दूसरी बार लगातार दूसरी बार के चंद्रशेखर राव बन गए हैं। ठीक है, option B. Question number twelfth है दोस्तों, इनमें से किसे हाल ही में time person of the year दो अठारह चुना गया है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन डी जमाल खाशोगी। ठीक है, ये प्रसिद्ध अंतर्राष्ट्रीय पत्रिका जो है टाइम मैगजीन ने सऊदी अरब पत्रकार जमाल खशोगी को मरणोपरांत सम्मान देने के लिए उन्हें दो अठारह के लिए time person of the year के लिए चुना है। ठीक है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, सऊदी अरब के पत्रकार हैं तो मरणोपरांत इनको पहली बार मिलेगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों, नासा के अंतरिक्ष यान का नाम क्या है जिसने हाल ही में सौरमंडल के छोर तक पहुंचने का रिकॉर्ड कायम किया है? राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन बी वाइजर टू। देखो दोस्तों अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा का जो वाइजर टू है सौरमंडल के आखिरी छोर पर पहुंचने वाला इतिहास का दूसरा अंतरिक्ष यान बन गया है और यह यान दोस्तों हेलियोस्फेयर से बाहर पहुंच गया है। ठीक है, देखिए दोस्तों यहाँ पे आपको थोड़ा सा नासा के बारे में बता दें, नासा का फुल फॉर्म क्या है?
एन ए एस ए, इसका फुल फॉर्म क्या है? National Aeronautics and Space Administration, ठीक है, National Aeronautics and Space Administration NASA. इसकी स्थापना कब हुई थी? नासा की स्थापना हुई थी दोस्तों उनतीस जुलाई 1958 में, ठीक है, 1958 में नासा की स्थापना हुई थी। नासा के वर्तमान एडमिनिस्ट्रेटर कौन है? जिम ब्रिंडेस्टाइन, ठीक है, वर्तमान जो प्रशासक है नासा के जिम ब्रिंडेस्टाइन है, ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। और इसका जो दोस्तों हेडक्वार्टर है वो कहाँ पे है? वाशिंगटन डीसी यूएसए में। चलिए अब देख ले दोस्तों, लास्ट वीडियो का आंसर मैंने क्वेश्चन पूछा था आरबीआई के नए गवर्नर कौन बने हैं, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। इसका राइट आंसर था ऑप्शन डी शक्तिकांत दास। उर्जित पटेल की जगह पे शक्तिकांत दास को नया गवर्नर बनाया गया, पच्चीसवें नंबर के थे। सभी स्टूडेंट ने राइट आंसर दिया था और डिटेल में लिखा था। अब देख ले दोस्तों आज का सवाल क्या है। आज का क्वेश्चन दोस्तों बारह दिसंबर दो अठारह को किसने नई दिल्ली में कला उत्सव का उद्घाटन किया है? आपको बताना है कि किसने नई दिल्ली में कला उत्सव का उद्घाटन किया। ऑप्शन दे रखे हैं आपके सामने दोस्तों, फटाफट कमेंट बॉक्स में ज़्यादा से ज़्यादा लोग कमेंट करेंगे, बहुत कम लोग करते हैं और देखते हैं, बहुत ज़्यादा है व्यूज़ आते हैं लेकिन आप लोग कमेंट नहीं करते। प्लीज़ पार्टिसिपेट किया करिए, एक्टिव रहा करिए डेली। और मॉर्निंग में दोस्तों आप पंद्रह मिनट का समय निकाल कर करंट अफेयर्स की वीडियो जरूर देखा करिए, क्योंकि आजकल हर गवर्नमेंट एग्जाम में करंट अफेयर्स का वेटेज बहुत बढ़ गया है, ठीक है। चलिए दोस्तों वीडियो पसंद है तो प्लीज़ लाइक जरूर करें, इस वीडियो को शेयर कर मेरे सभी दोस्तों के साथ। इसके अलावा दोस्तों हमारे सेकंड चैनल की लिंक जस्ट यहाँ पे प्ले आएगी एंड स्क्रीन में, डिजिटल स्टडी को सब्सक्राइब जरूर करिए, वहाँ पे भी मैं डेली करंट अफेयर्स और जीके से रिलेटेड वीडियोस पोस्ट करता हूँ, ठीक है। और चैनल, इस चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लें, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ दोस्तों। आपका दिन शुभ हो, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।